वास्तु शास्त्र में नमक को नकरात्मक उर्जा को दूर करने के लिए एक महत्वपूर्ण उपाय माना जाता है माना जाता है कि नमक में नकरात्मक उर्जा को अवेशोशित करने की शमता होती है इसे कई तरीके से उप्योग किया जा सकता है हम आपको नमक के ऐसे ही कुछ उपायों के बारे में बतानी जा रही है जिने करने से घर्ड में सकरात्मक उड़जा का प्रवाव बढ़ता है और नकरात्मकता दूर हो जाती है जोतिशी अजेक उठारी ने बताया कि नमक किचिन का एक जरूरी भाग है ये एक ऐसा मसाला है जिसके बेना किसी भी व्यंजन का स्वादध हो रहता है वहीं जोतिश और वास्तु शास्त्र की दृष्टी से भी नमक के कुछ उपाई व्यक्ति की किसमत चमका सकते हैं वास्तु के दूशार नमक का उप्यूप हम कई परकार से अपनी नजर को या किसी परकार की नेगिटिविटी को किसी परकार से आपकी सूच या किसी दूसरी की नजर से आई भी बाधा को खताने के लिए किछिवी स्पिप्षू अबंड़ चाहिए जब भी किसी जगह पर क्लेश का वास्थारफटवान निया कि परकार की निया हूद्टिविटी का वास्थारफण बन गया हो उसको दूर करने के लिये कर सकते हैं वास्टू में इसका बहुत इंपोर्टेट रोल है नजर को बू तो बावल के अंदर उसे क्रिस्टल फॉर्म में रख देजिए नमक को नमक के साथ अगर हो सके कोड़ा सा कपूर और हो सके कादी लाओ भी उसके अंदर हम रख सकते हैं तो उससे मुख्य तौर पर क्या होता है कि जब भी आप त्वालिट जा रहे हैं तो आपके ओपर जितन को हटाने के कारे यह नमक और यह आपके बात्रूम में भी और आपके पूरे घर पे भी पोजिटिव उड़जा का पंचार लगता है इसके अलावा हम अगर चाहें तो सेटर्डे के दिन आप पानी में धोड़ा सा नमक सपेज नमक में आकर कि पूरे घर में इसका पोचा आपके लगा सकते हैं उचा लगाने से भी आप जितने में ध़र आपके कि बातार की जोश्य पोज़ों को भी पासे ऑट यह आप कि पर लोगार का किसी वी प्रतार का एक क्रिस्टल रोग कि सो भी न हमालीन की का जा मぇ वह लेकर कि पूर लेंप लेंप में नीचे लेंप ल और उसको पर थोड़ा सा अगर हो सब्सक्राइब तो थोड़ा दो चार बूल एसेंसेल होल्की डाले तो उससे भी क्या होता है यह नमक जितनी दूर तक वेपर होता है उतनी दूर की नेगेटिविटी को अइटमेंटिकली खाता मुखर करता है उत्रा खंडरिशी केस से ईशा बिरोरिया के रिपोर्ट